Hello everyone, welcome to the channel Nitesh Education 27। Friends, मैं इस यूट्यूब चैनल पर UGC NET paper first and paper two education and psychology की तैयारी करवाता हूँ। साथ ही साथ all over India PhD admissions and all type of teaching vacancies like professor, associate professor, assistant professor, TGT, PGT, इसकी भी रेगुलर अपडेट्स आप लोगों को देता रहता हूँ। तो मेक श्योर आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर लीजिए। तो आज का जो वीडियो है National Council of Educational Research and Training NCERT, जो कि दिल्ली में सिचुएटेड है, वहाँ पर कुछ वैकेंसीज़ आई हैं और कई पोस्टें आई हैं। तो बारी बारी से सारी पोस्टें पोस्ट्स को देखेंगे, सारी वैकेंसीज़ को देखेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। इसकी जो PDF है मैं अपने telegram Group पर सारी वैकेंसीज़ की डाल दूंगा, आप वहाँ से पूरा सारा उसका इंस्ट्रक्शन पढ़ लीजिएगा और कब किसको किसकी लास्ट डेट कब है उसको अप्लाई करने की, उसको ध्यान से देख लीजिएगा। अभी फटाफट हम लोग देख लेते हैं कि कौन-कौन सी वैकेंसीज़ हैं और कैसे अप्लाई करना है। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, Central Institute of Educational Technology NCERT, ठीक है, जो CIET है, ये देखिए Central Institute of Educational Technology CIET, ये NCERT का एक कंपोनेंट है, यानी एक कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी है। इसमें देखिए किस किस पोस्ट के लिए वैकेंसी इन्होंने मांगी है। NCERT is looking for suitable candidates to recruit for the following post, contractual to work for the Nishtha. Nishtha देखिए क्या है, National Initiative for School Heads and Teachers Holistic Advancement and MOOCs on Swayam project. MOOCs के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, ugc NET में इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। मूक्स क्या है, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज, जो कि स्वयं प्रोजेक्ट का एक पार्ट है, ठीक है। आगे देखिए क्या है, मूक्स ऑन स्वयं प्रोजेक्ट, ठीक है। इसके लिए जो है NCERT ने C I, CIET के अंडर में कुछ वैकेंसीज निकाली हैं। अब देख लेते हैं वो क्या-क्या वैकेंसीज हैं। आगे देखिए क्या है, the posting will be at its headquarter located at New Delhi. New Delhi यानी कि जो भी पोस्टिंग है न्यू दिल्ली में सीधे आपको जॉब मिलेगी। जॉब लोकेशन क्या है, न्यू दिल्ली है। The appointment is initially till March 2022, purely contractual basis है और इस जो अपॉइंटमेंट का जो ड्यूरेशन है मार्च 2022 तक के लिए वैलिड होगा and likely to be extended, और ज़रूरत पड़ने पर आगे बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो आप लोग निश्चिंत रहिएगा, प्योरली गवर्नमेंट जॉब है, कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस। आगे देखिए क्या है, subject to the project continuity and satisfactory performance by the candidate, following are the details about the selection criteria for, for each post. अब देखते हैं किस किस पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है, फटाफट देख लेते हैं। तो सीनियर कंसल्टेंट की नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है, 3 पोस्टें आई हैं। जो फॉर्म को भरने का लिंक है, ये डायरेक्ट लिंक है, इसका PDF मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा लिंक, और telegram Group से वहाँ डाउनलोड वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। और रिम्यूनरेशन रिम्यूनरेशन कितना है, यानी सैलरी कितनी होगी, sixty thousand per month consolidated, ठीक है, साठ हज़ार रुपये पर मंथ, काफ़ी अच्छी सैलरी भी दे रहे हैं। अब इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्या होना चाहिए, देखिए आपके पास master degree in e learning, English, physics, chemistry, mathematics, यानी कि इंग्लिश, फिजिक्स या केमिस्ट्री या मैथमेटिक्स या ई लर्निंग में आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ एम एड क्वालिफाई होना चाहिए, M Ed from recognised university institute with minimum fifty five percent marks और इक्विवेलेंट ग्रेड, यानी कि पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ आपका एम एड क्वालिफाई होना चाहिए और साथ ही साथ पोस्ट ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन की बात करें तो देखिए डिज़ायरेबल में क्या है, PhD, D Litt, prefer preferably अब किसको प्रीफर किया जाएगा, जो नेट स्लेट क्वालिफाइड हैं, ठीक है, degree, diploma, certificate in management, good good communication skill in English, Hindi और बोथ, और certificate of participation completion in online courses and और एक्सपीरियंस एज ऑनलाइन कोर्सेज, इनको जो है ये डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है, इन इसको ये सारी चीज़ें होने पे आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। अब अगर एक्सपीरियंस की बात करें तो देखिए एक्सपीरियंस क्या है, a minimum five years of experience of handling educational project in academic as well as managerial position at the national state level with fair practical knowledge of coordination with state UTs project management report writing etc, यानी कि आपके पास कम से कम पाँच साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। अब सीनियर कंसल्टेंट टेक्निकल पोस्ट की बात करें तो नंबर ऑफ पोस्ट थ्री है, सैलरी वही है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन में बस क्या होगा, जो भी पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री है वो आपकी टेक्निकल फील्ड की होनी चाहिए, जैसे computer science, computer application, computer engineering, ठीक है, ये ये डिग्री होनी चाहिए along with bachelor's degree in computer science, साथ ही साथ उसी में आपका यूजी प्लस पीजी होना चाहिए, ठीक। डिजायरेबल में क्या है, certificate in technical skills, certificate of participation online courses, ठीक, वही डिजायरेबल में वही है जो ऊपर मांगी गई थी। नेक्स्ट अगर हम बात करें एक्सपीरियंस, यहाँ भी मांगा गया है मिनिमम फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस। अगली पोस्ट की बात करें, देखिए आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, एकेडमिक कंसल्टेंट की बात करें तो नंबर ऑफ पोस्ट ये दे रखी हैं, biology, business studies, economics, English, geography, mathematics, physics, psychology, sociology, ICT, ET, है ना, काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्टें हैं। एजुकेशन की थ्री पोस्टें हैं। इसके पूरा PDF आप लोग telegram Group से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें क्या है, इसमें भी वही है, पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए आपका, ठीक है, master degree in the respective school subject listed in the name of the post with M Ed, है ना, पीजी के साथ आपका एम एड होना चाहिए, या फिर और में देखिए क्या लिखा है, और में लिखा है मास्टर डिग्री इन एजुकेशन, अगर आपके पास पीजी इन एजुकेशन है या साइकोलॉजी है या Urdu Hindi from recognise university with minimum fifty five percent marks और इक्विवेलेंट ग्रेड, तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। डिजायरेबल में क्या है, M Phil, P H D, NET SLET, experience of proficiency in E T I C T, knowledge of research methodology, certificate of participation, completion in online courses, ठीक है, वही डिजायरेबल चीज है। और एक्सपीरियंस की बात करें तो minimum of three to five years of experience इसमें माना मांगा गया है, ठीक है। अब आगे बात करें टेक्निकल कंसल्टेंट की बात करें तो इसमें नंबर ऑफ पोस्ट फाइव है और कितने रुपए मिलेंगे, फिफ्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ। और इसी तरीके से इसके लिए भी आपको फोर्टी फाइव रुपये पर मंथ है एकेडमिक कंसल्टेंट के लिए। क्वालिफिकेशन वही है टेक्निकल के लिए, पीजी होना चाहिए आपका, ठीक है। अभी जो उसके लिए हम लोगों ने देखा था सीनियर कंसल्टेंट के लिए टेक्निकल में। अब आगे अगर हम बात करें आगे क्या है, देखिए इसमें इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइनर की थ्री पोस्टें हैं। इसकी क्वालिफिकेशन आप लोग पीडीएफ में देख लीजिएगा telegram Group से। ग्राफिक आर्टिस्ट की पोस्ट हैं, डीटीपी ऑपरेटर की हैं। आगे हम लोग बात करें, देखिए इसमें क्या है, डेटा एनालिस्ट की नंबर ऑफ पोस्ट फोर हैं और thirty five thousand per month. System analyst की नंबर ऑफ पोस्ट वन है, ठीक है। और कंटेंट डेवलपर की जो टेक्निकल पोस्ट है उसके लिए सिक्स पोस्टें हैं और thirty thousand per month. Essential qualification और डिजायरेबल क्वालिफिकेशन आप लोग telegram Group से पीडीएफ डाउनलोड करके वहाँ से आराम से देख लीजिएगा। कंटेंट डेवलपर बताई दिया है। जूनियर प्रोजेक्ट फेलो, इसके लिए भी जो है कि वैकेंसी है, number of post five, education, e learning, ICT, educational technology, computer science के लिए, ठीक है। अगर आगे बात करें रेमुनरेशन कितना है इसका, twenty five thousand per month, NET qualified अगर आप हैं तो, और वैसे twenty three thousand without NET वालों के लिए। अब लास्ट डेट की बात कर लेते हैं तो देखिए फॉर्म की लास्ट डेट जरूर याद रखिएगा, तीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले आपको गूगल फॉर्म के थ्रू इस फॉर्म को भर देना है, यानी इसको पूरा पढ़ लीजिए। Interested candidates are required to apply through the Google form link given against each post. The last date of submission of application is thirteenth of July twenty twenty one, यानी तीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले आपको ये जो लिंक दे रखी है इस लिंक के थ्रू एक गूगल फॉर्म खुलेगा, वहाँ पर जो भी इन्फॉर्मेशन आपकी एकेडमिक से बेसिक इन्फॉर्मेशन मांगी गई हुई वो भर के आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद क्या है, candidates will be the first shortlisted based on their CV. पहले आप शॉर्टलिस्ट किया जाएगा सीवी के बेस पर। Given in the in the Google form, only shortlisted candidates will be called for an interview and or skill test in online face to face mode. उसके बाद जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे उनका डायरेक्ट इंटरव्यू होगा, उसके बाद उनको ज्वाइनिंग दी जाएगी, ठीक है। तो ये तो हुआ पहली वैकेंसी की। मे, मेगा रिक्रूटमेंट NCERT ने ओपन की है, इसमें ये थी पहली वैकेंसी जिसमें काफ़ी पोस्टें थी। अब आगे बात करें तो लास्ट डेट मैंने आपको बताई दी, ठीक है। ये इसके बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ये वहाँ पीडीएफ से जब telegram Group से आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो वहाँ से ये आपको पता चल जाएगा। आगे देखिए क्या है, आगे कौन सी पोस्टें पूछी आई हैं यहाँ पर। The Central Institute of Educational Technology C I T constituent of following post contractual of work Diksha portal. देखिए वो वो किसके लिए था वैकेंसी, वो थी निष्ठा पोर्टल के लिए। आपको याद होगा अब मैंने निष्ठा वहाँ पर बोला था, निष्ठा और स्वयं और मूक्स के लिए। अब यहाँ पर क्या है, दीक्षा पोर्टल, आप लोगों ने सुना होगा दीक्षा क्या है, दीक्षा एक एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है जहाँ से बच्चों को पढ़ाया जाता है, टीचर्स के लिए भी है, सबके लिए है। तो दीक्षा का फुल फॉर्म देखिए क्या है, digital infrastructure for school education. ये भी प्योरली कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस है।
इसका भी पीडीएफ मैं telegram Group पर मैंने डाल रखा है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। इसका भी कॉन्ट्रैक्ट मार्च दो हज़ार बीस बाईस तक है। देखिए फॉर्म भरने का जो लिंक है यहाँ पर दे रखा है, जब आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो वहाँ से डायरेक्ट गूगल फॉर्म के थ्रू फॉर्म भर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कौन कौन सी पोस्टें आई हैं, ये दिखाना चाहता हूँ, फटाफट देख लीजिए इसको। देखिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस लगभग उसी के तरीके से है जैसे पिछली वैकेंसी थी निष्ठा वाली, मूक वाली। तो इसको मैं फटाफट रफली आपको दिखा देता हूँ, बाकी डिटेल में आप लोग देखते रहिएगा। टेक्निकल टीम लीड के लिए देखिए जो पोस्टें हैं, number of post one, PG मांगा है, टेक्निकल है तो एमटेक या जो भी टेक्निकल हो, एक्सपीरियंस मांगा गया है और ये जॉब रिक्वायरमेंट्स है, ठीक है। <clears throat> डिजायरेबल में MBA for a recognise university. आगे देखिए दूसरा मोबाइल ऐप लीड डेवलपर, इसके लिए भी ये एसेंशियल क्वालिफिकेशन है सारी, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटर के लिए है, इसका सैलरी है सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ, ये इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। उसके बाद चौथा है senior academic consultant, number of post seven है, रिम्यूनरेशन जो है सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ, ठीक है। अगला है consultant in animation and graphics, ठीक है, इसकी क्वालिफिकेशन यहाँ पर दे रखी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कॉन्टेक्ट कंटेंट डेवलपर टेक्निकल, इसकी पोस्टें हैं, साथ ही साथ कंटेंट डेवलपर एकेडमिक, ठीक है। फिर है बाइलिंगुअल ट्रांसलेटर, ठीक है, अगर जो भी ट्रांसलेटर हैं या ट्रांसलेटर की जॉब करना चाहते हैं उनके लिए भी है। यानी मान लीजिए किसी पोस्ट के लिए आप एप्लीकेबल नहीं भी हैं तो आपका जो फ्रेंड्स हैं, जो कलीग्स हैं, उनको आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, क्योंकि मेगा रिक्रूटमेंट NCERT ने निकाल रखा है और काफ़ी हेल्पफुल होगा सबके लिए अगर आप अपने संबंधियों को इस वीडियो को शेयर करते हैं। जूनियर प्रोजेक्ट फेलो की देखिए यहाँ पे भी वैकेंसी आई है, जैसा कि क्वालिफिकेशन की बात की थी, सारी क्वालिफिकेशन सेम वैसी ही है जैसा कि मूक और निष्ठा में मांगा गया था। अब आगे बात करें अगली वैकेंसी की, देखिए तो NCERT की ये तीसरी डिपार्टमेंट में जो वैकेंसी है ये है national education research and training cell for national centre of literacy, ठीक है। देखिए क्या है, request for uploading and the advertisement of various post. यहाँ पर किस किस पोस्ट के लिए आई है इसको भी देख लेते हैं फटाफट। देखिए सीनियर कंसल्टेंट की टू पोस्टें हैं, कंसल्टेंट की टू हैं, जूनियर प्रोजेक्ट फेलो की थ्री हैं और सीनियर अकाउंटेंट ऑफिसर की वन पोस्ट है। इसकी जो लास्ट डेट है वो याद रखिएगा, last date for applying for various post is twenty eighth of July. यानी कि टोटल अगर हम पोस्टों की बात करें तो उनकी जो लास्ट डेट है या तो तीस जुलाई है या फिर ट्वेंटी एट जुलाई है। तो डेट का जरूर ध्यान रखिएगा फॉर्म को भरने के लिए। और फॉर्म भरना यहाँ पर बहुत ही आसान है, केवल गूगल लिंक के गूगल फॉर्म के थ्रू आप डायरेक्ट उस लिंक पर जाकर फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। Strengthening adult education on the NCERT website, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें किस किस पोस्ट के लिए है, देखिए जैसा कि बात की थी educational qualifications, number of senior consultant के लिए टू, एसेंशियल क्वालिफिकेशन ये है, जॉब प्रोफाइल ये है, डिजायरेबल है, ठीक है। इसका पीडीएफ मैं telegram Group पर डाल रखा है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, Nitesh Education27 के नाम से है, ठीक है। उसके बाद बात करें कंसल्टेंट की टू पोस्टें हैं, उसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ये आपकी स्क्रीन पर दिख रही है।
आगे अगर हम बात करें तो पीरियड देखिए क्या है, up to thirty first March twenty twenty two, यानी ये कॉन्ट्रैक्ट कहाँ तक है, इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक होगा। एज क्या है, retired academic faculty can also apply as per NCERT norms, कोई भी अप्लाई कर सकता है, रिटायर्ड एकेडमिक फैकल्टी कोई भी। कंसोलिडेटेड एंड फिक्स सैलरी क्या है, सीनियर कंसल्टेंट की सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ और कंसल्टेंट की फोर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ। कब तक भेजना है, लास्ट डेट देखिए मैंने बता दिया अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस शाम को पाँच बजे से पहले पहले आपको भेज देना है, ठीक है। ये सारी डिटेल आप इसका पीडीएफ मैंने वहाँ डाल रखा है, वहाँ से पूरी पीडीएफ आप आराम से डाउनलोड करके देख लीजिएगा। तो ये थी मेगा रिक्रूटमेंट NCERT की। इसके, इसमें देखिए बाकी का क्या है, ये वैकेंसीज है जूनियर प्रोजेक्ट फेलो की, यहाँ पर भी आई है, इसको भी आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। Senior, senior accounts officer consultant की एक पोस्ट है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें तो interested candidates who fulfil the above candidates may send their application resume biodata online on of the email, यानी कि इन फॉर्म्स को जो भरने का या भेजने का जो रिज्यूम भेजने का जो वो सिस्टम है, आपको ईमेल करना होगा इस यहाँ पर इस एड्रेस पर recruitment dot E N C L dot N C R T at the rate of Gmail dot com, यानी कि किस पोस्ट की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ से जो पोस्टें हैं इसकी पीडीएफ में डाल रखूँगा, इसके लिए आपको ईमेल करना होगा उनके एड्रेस पे। अभी जो मैंने ईमेल एड्रेस आपको बताया है उनके लिंक पर आपको ईमेल करना होगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी और काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। नंबर ऑफ़ वैकेंसीज आई हैं, सैकड़ों वैकेंसीज़ हैं हर ट्रेड के लिए, हर ब्रांच के लिए, तो ज़रूर अप्लाई करिए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कीजिए। आपका दिन शुभ हो।